स्माशकार दोस्तों मेरा नाम है येश और आप देख रहे हैं Technical Seed है तो आइस है एक शुटाक सिक्स टेकनिव स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या टेकनोलजी में नए अपग्रेड आये हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं ऐसकी वीडियो यारी अच की पहली कबारे साथ है शामी को लेकर शामी के कल तिन प्रॉडड़क्स और ऑफिशील पर आने वाल है फिपकार्ट के साइड पे और मी.com पे डिविग और एड्मेर नट फाइड ग्रो आई एड्मेर नोट फाइड नोरिव प्रो को आपको बाद ने बताया था अपनी मेने पुनानी वीडियो में रिद्मेट 5 प्रो के 7 best features किया है और क्या गाई उसका क्या रिव्यू में पिछली वीडियो में आपको पताया है कि कॉंसप को फोन लेना चाहिए और आपको बजट है कि आपका अपको बजट अगर 12,000 अपर है और आप आप 5 प्रो ही लें और 4GB लें वीडियों के लिए 6GB लेंट के लिए आप इतना ना बागे को कि आपको इतना क्या करना है इसके अंदर 6GB लेंट के लाट साथ साथ 4GB लेंट बहुत सुफिशेंट है और सेम आपको चिपसेट मिलता है इसके अंदर 5 Pro के अंदर जो दो मॉडल आते हैं और जिसका बजट 10,000 से लोवर है तो गाइस बोर अद्मिन नोट 5 जाके लिए वह अच्छा फोन है पर उसमें आपको स्क्रीन का साइज बड़ा मिलता है और पुछ चेंज नहीं किया गया है और एडमिन नोट 5 Pro में जो च पूब जो अद फाइब है और एडमिन नोट 5 फॉन जाके बड़ा करते हैं या गोप करते हैं तो अगर आप जैसे ऐको के जो की कुछ स्वाफर्स है घश्टैग गिमी 5 जगा अगर आप जाकर अख जाकर शाम के ख़िश्वावे तो आपको 2000 उप्सके का वाउचर मिलता है जिए ओके थूँ तो उससे कि आपको जब आप Redmi Note 5 लेंगे या Redmi Note 5 प्रो लेंगे तो आपको 2000 पर का डिसकाउंट मिल जाएगा या आपको बाऊचर मिल जाएगा निक लिए पार यह Sony and Facebook को लेकर Sony and Facebook ने इनेबल कर दिया दिरेक्टली 3D content sharing वाल option and guys है पिक लिए Sony Xperia phone की and guys जो की currently run कर रहा है वो Sony Xperia XZ1 Sony Xperia XZ1 Compact में run कर रहा है जिसमें Android Oreo का update आ चुका है and यह Oreo update आने के बाद ही इन दोनो phones में यह option available हो चुका है guys guys इसका Xperia XZ1 or Compact वाला series है आपको इस पिक के अंदर and guys है Facebook पे option दिया गया है 3D content का option आज की अगली कबार यह Samsung को लेकर Samsung Galaxy S9 के कुछ pick leak होई है guys finally leak जो आया है वो यह आया है कि Samsung का pick leak में देख सकते हैं जो camera के नीचे विंगर में sensor दिया गया है and कुछ और pick भी लेक होई है कि phone दीखने वाला कैसा है midnight black color में आने वाला है and guys यह देखे होई है front जो उसकी जो front look है वो इस तरह थे होने वाला है and back look आप देख सकते हैं back look इस तरह का होने वाला है इसका एक बार यह Mizu को लेके Mizu X2 को लेके guys finally Mizu ने confirm कर दिया है कि वो snapdragon 845 का आने वाला है guys यह pick leak हो यह phone की and guys जो उसकी price segment होने वाली है वो युवान में अगर बताया जाए तो 2000999 की होने वाली है याने की इंडन currency में 30,000 के बीच की होने वाली price range वाइस देखते हैं यह 12.18 में कब तक phone launch करते है Mizu के बार यह Moto G6 Play को लेके and ZT Blade V9 को लेके कुछ उसके Geekbench leak हुए है guys and आप इस pick में देख रहो है guys जो Geekbench Moto G6 Play का है उसमें आपको देख रहो है यह Android Oreo का साथ आने वाला है and आप इस pick में देख रहो है ZT Blade V9 के अंदर आपको देख रहो है आपको देख रहो है कुछ आपको देख रहा होगा बहुत डाउन लिंक हो अप्शन देख रहो है गाई उसका मॉडल नहीं है वह WCN3998 and उसका फीचर होने वाला है 2 x 2 Antina इंप्लेमेंट होने वाला है guys and guys जो यह वर्क करेगा बहुत ही fast work करने वाला है 2019 के लिए VR का new platform Unveil किया है Qualcomm ने आप इस pic में देख रहो है जो परानी pic है उसमें आपको देख रहा हुआ सिम अप 3 degree आप इसको run कर सकते हैं and आपको जो आप नई pic देख रहे हैं इसके अंदर आप 6 degree कर सकते हैं आपको freedom देख रहे है आप कैसे भी इसको move कर सकते है जो AI का जो नया upgrade आया है या Unveil किया है Qualcomm ने आप इस pic में देख रहे हो guys की Qualcomm already work कर रही है snapdragon 845 पे and जो market में अभी भी जो survive कर रहे है वो snapdragon 835 का chipset check कर रहा है and 660 का आपको chipset run कर रहा है and 820 का old chipset भी run कर रहा है इसके अगली के बार यह Xiaomi को रखे Xiaomi black shark के name से कुछ geekbench leak हुआ है guys and पहा रहे है की 845 snapdragon के साथ-साथ 8GB RAM का आने वाला ही है तो आप इस geekbench की जो pic leak हुए इस pic में दिख रहे है guys android or you का आपको support मिलेगा प्लस Qualcomm 845 का आपको snapdragon मिलने वाला है and andreno 630 मिलेगा and जो की RAM होगी वो 8GB RAM होने वाली है but guys जो internal storage है वो 32GB है पता नहीं क्या change हो सकता है या नहीं होगा यह internal storage 32GB के अलाबा अच्क अगली कबार यह Sony को लेके Sony Xperia XZ2 और XZ2 Compact के कुछ specification और कुछ pricing leak हुए है guys and का जा रहे की snapdragon 845 को आप आएगा plus 18 expect ratio 9 का इसका display size होने वाला है plus guys 4GB and 64GB इसकी internal storage होने वाली है plus 3.5mm का audio headphone jack होगा and guys जो इसकी pricing leak हुई है pricing की बाद करूं तो आपको यह 740 dollars यानि US dollar के अंदर and 6 March के बाद से यह बिखना शुरू हो जाएगा guys video ची लगे तो please like करें, share करें दोस्तों और सुझा दना बूले कि आपको video कैसी लगी and खाली आता जाए subscribe करके जाए एसी में रोधाना technology के नए अब बुलेट का नए news लेके आता रहूंगा video को end करने दे पहले अच्छे thought आज इसको end करूँआ your best teacher is your last mistake आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मलते हैं ऩापतू ऑलना गली वोफवाउ